This video is sponsored by Pixtoonz Animation Studio. देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें world breaking news channel.
Jammu Kashmir, Pakistan ने फिर की फायरिंग, BSF की 12 चौकियों को बनाया निशाना। पाकिस्तान सेना ने Jammu and Kashmir के Akhnoor सेक्टर में एक बार फिर संघर्ष विराम का उल्लंघन करते हुए भारी गोलाबारी शुरू कर दी। पाकिस्तानी सेना ने शनिवार तड़के BSF की 12 चौकियों को निशाना बनाया। वहीं BSF के जवानों ने भी सीमा पार से हो रही इस गोलाबारी का माकूल जवाब दिया। इस गोलाबारी में फिलहाल किसी तरह का कोई नुकसान की खबर नहीं है। पाकिस्तान सेना की गोलाबारी में 2 सैनिक, 2 नागरिकों की मौत। इससे पहले पाकिस्तानी सैनिकों ने शुक्रवार को अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर नियंत्रण रेखा से लगे Jammu and Kashmir के 4 जिलों में सीमा चौकियों और रिहायशी इलाकों पर गोलाबारी की थी, जिसमें सुरक्षा बलों के 2 जवान और 2 आम नागरिकों की मौत हो गई थी। पाकिस्तान की तरफ से इस गोलाबारी में 35 लोग घायल भी हुए थे। थल सेना के एक अधिकारी ने शुक्रवार को बताया कि पाकिस्तान सेना ने शाम 6:30 बजे नियंत्रण रेखा पर सुंदरबनी सेक्टर में बगैर उकसावे के छोटे हथियारों, स्वचालित हथियारों और मोर्टार से अंधाधुंध फायरिंग की। इस पर भारतीय थल सेना ने जोरदार और प्रभावी जवाब दिया। उन्होंने बताया कि दोनों ओर से हुई गोलाबारी में लांस नाइक सैम अब्राहम की मौत हो गई। वह केरल के रहने वाले थे। पाक सेना ने गुरुवार को भी तोड़ा था सीज फायर। बता दें कि इससे पहले गुरुवार को ही पाकिस्तान की तरफ से इन्हीं 2 सेक्टर में फायरिंग की गई थी। इनमें से एक भारतीय जवान शहीद हो गया था, जबकि एक नागरिक गंभीर रूप से घायल हो गया। इसके बाद कार्रवाई करते हुए भारतीय जवानों ने पाकिस्तान के 4 पोस्ट को ध्वस्त कर दिया। सीज फायर तोड़ने पर विदेश मंत्रालय ने पाक उप उच्चायुक्त को लगाई डांट। वहीं पाकिस्तान की ओर से लगातार हो रहे सीज फायर उल्लंघन के मामले में भारतीय विदेश मंत्रालय ने पाकिस्तान के उप उच्चायुक्त सैयद हैदर शाह को तलब किया। पाकिस्तान को अपनी हरकतों से बाज आने की हिदायत दे डाली। मंत्रालय की ओर से बताया गया कि पाकिस्तान की ओर से की जा रही गोलाबारी में निर्दोष नागरिकों को निशाना बनाया जा रहा है। 2018 में अब तक 100 से ज़्यादा सीज फायर का उल्लंघन किया गया है। धन्यवाद।